जैसा कि मैंने आप सभी से वादा किया था कि आपका संप्रेषण या इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन स्किल और डिसीजन मेकिंग वाला पार्ट मैं पूरा आपको रटा के छोड़ूंगा, तो मैं रटा के छोड़ूंगा। उसी के एक सीरीज़ में एक अगला है 2015 के CSAT का पेपर, और ख़ास तौर से वो 15 से 20-25 क्वेश्चन जो कि संबंधित हैं किससे, इंटरपर्सनल स्किल से। तो चलिए बिना समय बर्बाद किए हुए हम लोग सीधे आते हैं अपने टॉपिक पे। और अब धीरे धीरे देखिए ये 15 है, इसके बाद 14, 13, 12, 12 2012 से ही शुरू हुआ था CSAT, तो 2012 से लेके 2022 तक 10 साल का कंप्लीट पेपर अब ToppersCode पे पड़ा है, यही इंटरपर्सनल स्किल का, और 10 साल का ही कंप्लीट पेपर मैं यहाँ पे आपको कंप्लीट करा रहा हूँ। सिर्फ इतना सा काम कि 5 बार इसको रिवाइज करिए और जाइए टेस्ट दे लीजिए, 5 बार इसको रिवाइज करिए और टेस्ट दे के देखिए कि आप अब 25 में से क्या 20 से 25 क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। अगर आपने यहाँ 25 में से 25 सही करना शुरू कर दिए, मतलब टोटल आपको 250, 10 पेपर हैं, पच्चीस, अ, 25 क्वेश्चन के 10 पेपर हैं, तो 250 क्वेश्चन हो गए। 250 क्वेश्चन अगर आपको रटा है तो मेन एग्जाम हॉल में ये कंफर्म है कि आप 20 क्वेश्चन सही कर लेंगे आंख बंद करके। और अगर आपको सही से मैं समझा रहा हूँ, समझ के आप पढ़ लेंगे तो 25 में से 25 सही हो जाएगा। 25 ये सही, 15 हिंदी का सही, 25 10 35 5 40, पास तो यहीं पे हो गए ना। 25 ये सही, 15 हिंदी का सही, 40, 5 ठो इंग्लिश का अनसीन पैसेज 45, ना फिर सो जाइए, कुछ मत करिए, 45 में भी आप पास हो जाएंगे। अगर आपने 45 क्वेश्चन सही से अटेम्प्ट कर लिया तो भी आप CSAT में पास। मतलब कहने का एक चीज़ है कि CSAT में फेल नहीं होना है। अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं तो मेरी जो CSAT की पहली वीडियो में जो स्ट्रैटेजी मैंने अपनाई है, जो मैंने आपको बताया है तरीका, आप उसे फॉलो करिए। पूरा इंटरपर्सनल स्किल में रटा दे रहा हूँ। रीजनिंग 5 से 6 फिक्स है कि वही आती हैं, कंफर्म है। 6 रीजनिंग ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो कि कोई माई का लाल अगर गलत कर दे रहा है तो उसको एग्जाम देना ही नहीं चाहिए। अगर आपसे वो 6 क्वेश्चन गलत हो जा रहा है, जब पता है कि यही 6 आना है और फिर भी आप 6 गलत कर दे रहे हैं, तो एग्जाम देना छोड़ दीजिए, फिर कोई मतलब नहीं। तो कुल मिला के 50 क्वेश्चन का तो मैं ऐसा जुगाड़ आपको बता रहा हूँ कि आपके हर हालत में आपका वो सही ही होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन स्किल का, structure of relation is related to what, संबंधों की जो संरचना है वो किस पर आधारित है। अब देखिए, एक होता है मैनेजमेंट, कि बहुत बड़ी चीज़ों को मैनेज करना, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, कंट्रोलिंग, ये सारा जो पहला ऑप्शन दे रखा है कंट्रोलिंग, प्लानिंग, स्टाफिंग, ये सारा क्या है, ऑर्गेनाइजिंग, प्लानिंग, ये सारा मैनेजमेंट का टूल है। लेकिन मोटिवेशन जो है, संबंधों की जो स्थापना होती है वो मोटिवेशन से होती है, याद रखिएगा, ये डी ऑप्शन, ठीक है। Next question, which of the following, which of the following is the reason of displaying positive personal signal of leaning forward. ध्यान से सुनिएगा, निम्न में कारणों में से कौन सा कारण आगे झुकने के धनात्मक वैयक्तिक, ध्यान से सुनिए, आगे झुकने के धनात्मक वैयक्तिक संकेत या फिर Displaying the positive personal signal for leaning forward क्या होता है? तो वो कंसंट्रेशन होता है। एकाग्रता ही ऐसी चीज़ होती है जिसकी वजह से आदमी किसी भी काम में आगे फॉरवर्ड मूव कर सकता है, ठीक है। और अगला आ जाइए, एकाग्रता हो गया इसका। Next, dance is very refined and artistic form. जो डांस होता है वो किस चीज़ का तरीका होता है? अशाब्दिक संप्रेषण। ये बताइए, नॉन वर्बल, नॉन वर्बल दो टाइप के कम्युनिकेशन होते हैं। संप्रेषण जो ना वो दो टाइप का होता है। एक जो मैं आपको बोल के पढ़ा रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ ना, मुंह से बोल रहा हूँ, आपके पास आवाज़ जा रही है, आप उसको सुन रहे हैं और आप पढ़ रहे हैं, ये होता है शाब्दिक कम्युनिकेशन। एक होता है अशाब्दिक, मैं आपको नाच गा के दिखाऊँ, बोलूँ कुछ ना लेकिन नाचते गाते रहूँ, ऐसे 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 ऐसे, ये क्या है? अशाब्दिक। तो डांस करने वाला, जैसे भरतनाट्यम है, तो भरतनाट्यम में the performer dance in front of you and with his expression और with her expression, she, she और he shows you the basic devotional या फिर भगवान की स्तुति करता है, तो हर चीज़ को आपको दिखाता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो ये डांस क्या है? एक नॉन वर्बल डांस में मुंह से थोड़ा ना बोलते हैं, नाच के दिखाते हैं ना, और आपको उस नाच का एक्सप्रेशन बताता है किस टाइप का नाच हो रहा है। अगला next, which of the following is false, इनमें से कौन सा गलत है? Interpersonal skill are developed by, interpersonal मतलब अंतर्वैयक्तिक कौशल जो होते हैं वो किससे विकसित होते हैं? ये गलत है, इसमें सही चीज़ नहीं उठाना, आपको गलत चीज़ उठाना है। याद रखिए, पनिशमेंट से होते हैं क्या? नहीं, तो यही गलत है सीधे सीधे। और सब तो ठीक है भाई, इमिटेशन अनुकरण से हो सकते हैं, आत्मसात करने से हो सकते हैं, आइडेंटिफिकेशन से हो सकते हैं, लेकिन पनिशमेंट सविराम दंड से, इंटरमिटेंट पनिशमेंट से नहीं हो सकते। सीधा सीधा है भाई, क्या नहीं हो सकता? ये क्वेश्चन सही से पढ़िएगा बस। अगला, which of the following is a receiver's weakness, ध्यान से सुनिए, जब भी कोई संप्रेषण होता है, बातचीत होती है, एक होता है बातचीत को भेजने वाला सेंडर, एक होता है रिसीव करने वाला, दोनों बहुत महत्वपूर्ण हैं। रिसीवर का जो क्वेश्चन है वो क्या है? Which of the following is a receiver's weakness type of barrier. Communication में, बातचीत में जो सुनने वाला आदमी है उसकी समस्या क्या हो सकती है? जाहिर सी बात है प्रीजुडिस, पहले से ही पूर्वाग्रह। मैं वही, मैं आपको तीन बार इसके पहले बता चुका हूँ, ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है। पूर्वाग्रह क्या होता है? आप मुझे कुछ बताना चाह रहे हैं, मैं आपके बारे में पहले से ही मन में बना लूँ कि यार ये आदमी बेवकूफ़ है, कुछ भी, मतलब आप कुछ भी बोलेंगे तो मेरे मन में पहले ही बन जाए कि यार ये झूठ बोलता है, तो आप कुछ भी बता रहे होंगे क्या मैं उस पर विश्वास करूँगा क्या? नहीं। तो दो लोग हैं, एक सुनने वाला, एक सुनाने वाला। अगर सुनने वाला, जैसे आप, मैं आपको कोई बात कर रहा हूँ, अगर आप मन में ही कोई मेरे बारे में बना ले फीलिंग यार ये झूठा है, बेकार है, गधा है, तो आप क्या करेंगे? तो आप मेरी बातों पे कभी ध्यान नहीं देंगे। तो ये जो पूर्वाग्रह चीज़ होती है, प्रीजुडिस, पहले ही डिसाइड कर लेना, ये बड़ी गलत चीज़ होती है सुनने में। Which of the following gesture is interpreted as unfriendly, कौन सा व्यवहार असौहार्दपूर्ण होता है? किसी को घूरना शुरू कर दीजिए, घूरना, क्लास में पढ़ाइए नहीं, ये असौहार्दपूर्ण है ना, सौहार्दपूर्ण का मतलब बहुत प्यार से देखना, सबसे आई कांटेक्ट बनाना, मिल के बातचीत करना, ये सारे आई कांटेक्ट बनाना बड़ी अच्छी चीज़ है ताकि हर बच्चे को दिखे कि टीचर मुझ पर ध्यान दे रहा है। मुस्कुराना भी बहुत ज़रूरी है ताकि पॉजिटिव दिखता है। होल्डिंग समवन, अपने किसी के हाथ को अपने हाथों में लेना, मिलाना, ये सब क्या है, ये सब पॉजिटिव चीज़। लेकिन घूरना, ऐसे घूर दीजिए ताकि कोई आपको कट्टा चला के निपटा डाले, तो ये गलत चीज़ है। Which of the following can create problem in building interpersonal relationship? अंतर्वैयक्तिक संबंधों के निर्माण में कौन समस्या उत्पन्न करता है? शाइनेस। भाई मैं बातचीत कर रहा हूँ, हम और आप, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, अब मैं पढ़ाना छोड़ शर्माने लगूँ, <laughs> ऐसे करने लगूँ, तो ये क्या है कोई, this is, this is called shyness. शर्मीलापन हमेशा बातचीत में बाधक होता है। लड़का और लड़की, आपको पता है कोई लड़का किसी लड़की से बातचीत करने की कोशिश कर रहा है, लड़की शर्मा रही, कैसे बात करेगा? नहीं बात कर पाएगा ना। तो shyness is always a problem in communication, always remember it. ठीक है, अगला देखिए मैं जो बता रहा हूँ, हो सकता है मेरे एग्जाम्पल थोड़ा सा, चूँकि मैं इंजीनियरिंग बैकग्राउंड का हूँ तो मैंने ये हर स्थिति में देखा है, तो मेरे एग्जाम्पल्स मत जाइएगा, मैं जो बता रहा हूँ उस कॉन्सेप्ट पे आप जाइएगा। In the process of communication what is the first step? पहला स्टेप क्या है कम्युनिकेशन के प्रोसेस में? दस बार बता चुका हूँ, फिर से याद रख लीजिएगा, ये एक बार फिर से याद कर लीजिए। सबसे पहला कूट संकलन, इनकोडिंग, फिर मैसेज, फिर डिस्कोडिंग, फिर ग्रहण। ठीक, ये बार बार मैं आपको पिछली कई सारी वीडियो में बता रहा हूँ और हर साल के पेपर में आपको पता चल रहा होगा। अब ये प्रश्न, अब मेरे ख्याल से अगर आपने पिछली पाँच से छः वीडियो पढ़ी है मेरी संप्रेषण की, तो ये सब आपके बाएँ हाथ का खेल है, कभी गलत नहीं होगा। और सारे बच्चे इस बार मुझे धन्यवाद जरूर देंगे। गुरु दक्षिणा के रूप में जब पेपर हो जाएगा तो CSAT का पेपर अगर आप कम्युनिकेशन पूरा कंप्लीट कर लीजिएगा, बीस क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लीजिएगा और आपको यहाँ से प्रश्न मिल जाए मेरे पढ़ाए हुए से, तो बस thank you लिख दीजिएगा यार, है ना, सात से आठ बार पढ़ लीजिएगा, नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा। Communication that cuts across function and level in an organisation, किसी संगठन में संप्रेषण जो प्रकारों एवं स्तरों से परे पाया जाता है, अलग माना जाता है, वो क्या है? ध्यान से सुनिएगा। कम्युनिकेशन कई टाइप का होता है, मैंने बताया आपको। एक मैं फिर से बता दे रहा हूँ, एक ये अधिकारी है, ध्यान से सुनिए, एक ये बी अधिकारी है, ठीक। ये इनके डिपार्टमेंट में क्लर्क नीचे जाता है, ये इनके डिपार्टमेंट में क्लरिकल नीचे आता है। ये भी आईएएस अधिकारी है, वो भी आईएएस अधिकारी है। इनको अगर कोई सूचना अपना भेजना हो तो दो टाइप का होता है, ध्यान से सुनिए। एक तो डाउनवर्ड्स, अपने अधीनस्थ को ऑर्डर दिया कि चले जाओ, डाउनवर्ड्स कम्युनिकेशन। एक नीचे से ऊपर फ्लो होता है। एक दो सम स्तर के अधिकारी एक दूसरे से सीधे सीधे बातचीत कर लें तो इसको क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल या क्षैतिज या पार्श्विक या लेटरल कम्युनिकेशन। अगर ये बताइए एक अधिकारी दूसरे के प्यून से बतियाए और इसका अधिकारी दूसरे के प्यून से बतियाए, प्यून जाके अधिकारी से बात करने लगे, तो इसको बोलते हैं डायगोनल। ये बहुत खराब चीज़ होती है, ठीक है। हर आदमी का अपना स्तर होता है, कभी भी डायगोनल स्तर पे नहीं जाना चाहिए। अगला आ जाइए, वो देखिए उसका डायगोनल है। इंटरपर्सनल स्किल को क्या ज़रूरत है?
वन कैन इफेक्टिवली कम्युनिकेट, कोई भी इंटरपर्सनल स्किल की सबसे बड़ी है, अगर मैं हिंदी बोल रहा हूँ तो हिंदी में मैं इतनी अच्छा बोलूँ, हिंदी में इतनी अच्छी बोलूँ कि मैं आपको अपनी बात से कन्विंस कर लूँ। अगर मैं इंग्लिश अच्छा बोल रहा हूँ तो इंग्लिश में इतनी अच्छी बात बोलूँ कि जो मैं बोल रहा हूँ वो आपको समझ में आ जाए। कहने का मतलब कि किसी भी भाषा में कुछ भी बोलिए, लेकिन एक भाषा का अच्छा ज्ञान होना चाहिए। वन कैन इफेक्टिवली कम्युनिकेट, भाई मैं हिंदी में तो आपसे सही से बातचीत कर लूँ, ना पता चला ना हिंदी बोल पा रहा हूँ ना इंग्लिश बोल पा रहा हूँ, दोनों नहीं आ पा रहा, तो ये गधापन है। अगला आ जाइए, which of the following is not relevant factor in interpersonal skill. ये सारे क्वेश्चन बड़े ज़रूरी हैं और एग्जाम में आ जाएंगे। इंटरपर्सनल, भाई इंटरपर्सनल अंतर्वैयक्तिक कौशल क्या है? दो लोगों के बीच में बात करने की जो एबिलिटी है, जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मैं अपनी बात आपको पहुँचा रहा हूँ ना, ये भी एक एबिलिटी है। इसमें सबसे बड़ा सुसंगत, कौन सुसंगत नहीं है, कौन सही नहीं है, तो याद रखिएगा सबसे बड़ा है मैं अगर आप अगर मुझ पे ही डाउट करना शुरू किया, अरे टीचर सही नहीं है, मेरे बातों पे अगर आप अपने सहबंधी जिनसे आप बातचीत कर रहे हैं या जिनकी बातचीत सुन रहे हैं, आप उन्हीं पे डाउट करने लग जाएंगे तो वो सारी चीज़ें बर्बाद हो जाएंगी। तो उसका मतलब एबिलिटी ये है, क्या होना चाहिए, doubting the intention of colleague. अगर अपने सहयात्री की या अपने सहभागियों के ही आप इंटेंशन पे ही प्रॉब्लम आपको डाउट होने लगेगा तो सब खराब हो गया। अगला आ जाइए, अब आ जाता है decision making. People and their problem are unique, लोग और उनकी समस्याएं यूनिक हैं, ठीक है, सही बात है, हर आदमी की समस्याएं अलग होती हैं, लोग भी यूनिक होते हैं। दूसरा, सक्रिय श्रवण उस व्यक्ति को जिसे सुना जा रहा है कुछ संप्रेषित करता है। Active listening conveys something to the person who is listening. जो एक्टिव लिसनिंग है वो सुनने वाले को पूरी बात समझा देता है। दोनों बातें सही है, लेकिन क्या इस बात का इस बात से कोई संबंध है? हर समस-, एक समस्या पे बात कर रहा है और एक सुनने पे बात कर रहा है, तो दोनों सही हैं लेकिन एक दूसरे का सही स्पष्टीकरण नहीं है। अगला आ जाइए, नेक्स्ट, कथन है, पहले कथन और उसके बाद तर्क। क्या विलासितापूर्ण, ये बहुत अच्छा है, आपको इसका जवाब देना चाहिए। ये बताइए, क्या विलासितापूर्ण होटलों को भारत में प्रतिबंधित कर देना चाहिए? ये एक है कथन। अब इसके ऊपर तर्क क्या दे रहे हैं, देखिए, हाँ ये वे स्थान है जहां अंतर्राष्ट्रीय अपराधी कार्यरत होते हैं, चलो एक हो सकता है। नहीं, अमीर विदेशी पर्यटकों को ठहरने का कोई स्थान मिलता है। याद रखिएगा, जिस किसी स्टेटमेंट से नेगेटिव फीलिंग्स आए, जैसे ये वो स्थान है जहां से अंतर्राष्ट्रीय अपराधी कार्य, सिर्फ इतना ही होता है क्या? जो इंटरनेशनल होटल्स हैं, जो अच्छे अच्छे ताज होटल है, वहाँ पे अच्छे लोग भी तो जाते हैं भाई। तो पहला स्टेटमेंट तो देखो साफ साफ चूंकि नेगेटिव बातें कर रहा है, तो मैं इसको कभी नहीं मानना चाहूँगा, ना आपसे कहूँगा कि मानिएगा। दूसरा क्या है, अमीर विदेशी यात्रियों के ठहरने का कोई स्थान नहीं है, ये बात स्ट्रांग लग रही है, तो याद रखिए इसमें ऑप्शन कौन सा सही होना चाहिए, पहला वाला तो नहीं होना चाहिए, दूसरा वाला होना चाहिए। देखिए only argument two is strong, इसका हो जाएगा सी। अगला आ जाइए नेक्स्ट, if ये आपको मैं कई बार बता चुका हूँ कि ये रीजनिंग के दो प्रश्न आते हैं ऐसे, ठीक है। ये मैं आपको रीजनिंग नहीं पढ़ा रहा हूँ चूंकि ये डिसीजन मेकिंग में ही आ गया है, इस वजह से मैं दिखाते रहा हूँ, बट ये बहुत ज़रूरी है। रीजनिंग में दो प्रश्न इस पर ज़रूर आते हैं। दो स्टेटमेंट दे रखे हैं, पहला है सम मिनिस्टर्स आर टीचर, तो आप एक काम करिए, एक यहाँ पे क्या बना लीजिए, मिनिस्टर्स, ठीक, सम मिनिस्टर्स आर टीचर। अब कुछ अगर मिनिस्टर टीचर हो जाएंगे तो मान लीजिए ये है टीचर, ऐसे ही बनाया जाता है। तो कुछ मिनिस्टर क्या है, देखिए कुछ मिनिस्टर टीचर हैं, ये पहला क्वेश्चन कह रहा है, जो जो कह रहा है वैसा करते जाए। दूसरा, ऑल टीचर्स आर स्कॉलर, सारे टीचर स्कॉलर हैं, तो वो कब हो सकता है, ये S C H O L A R. देखिए सारे टीचर जितने हैं वो क्या है, स्कॉलर जरूर हैं, तो दोनों स्टेटमेंट सही हो गया। पहला statement some ministers are teacher, दूसरा स्टेटमेंट ऑल टीचर्स, जितने भी टीचर हैं वो सब स्कॉलर हैं। तो याद रखिए जब सारे टीचर स्कॉलर हैं तो अंदर वाला बाहर का एक पार्ट है, मतलब स्कॉलर जो हैं ये कंफर्म है कि जितने टीचर हैं वो स्कॉलर जरूर हैं, लेकिन ये नहीं कंफर्म है कि सारे स्कॉलर टीचर हैं, क्योंकि स्कॉलर का बड़ा डोमेन आ गया। अब इसमें क्या स्टेटमेंट निकलता है ये देखिए, कुछ मंत्री, ये तो हो गया ना statement, some ministers are scholar, कुछ मंत्री स्कॉलर हैं, दिख रहा है क्या लगता है, देखिए कुछ मंत्री टीचर हैं, सारे टीचर, उम, स्कॉलर हैं, इसका मतलब इस लाइन को देखिए, क्या कुछ मंत्री स्कॉलर हो सकते हैं? हाँ, ये सही होगा। सम मिनिस्टर्स आर स्कॉलर, कुछ मंत्री विद्वान हैं। सभी स्कॉलर टीचर हैं, क्या सारे स्कॉलर टीचर हो सकते हैं? नहीं, सारे टीचर स्कॉलर हो सकते हैं लेकिन उल्टा नहीं हो सकता, तो इसका सिर्फ स्टेटमेंट वन सही होगा, ठीक है। ये आसान सा क्वेश्चन होता है, आप इसको मत गलत करिएगा, ये दो प्रश्न रीजनिंग के ज़रूर आते हैं। देखिए यही जो मैं बना रहा था वही बना है, ठीक है, ये है वही जो मैंने आपको समझाया, सेम चीज़। <clears throat> जल्दी से, this island is colony however, एक द्वीप ऐसा उपनिवेश है किंतु यह अपने मूल देश से कोई आदेश नहीं प्राप्त करता, ऑटोनोमस है, इसका हो जाएगा सी, ऑटोनोमस है। अगर आप ओरिजिनल, भाई देखिए आप जिससे बने हैं आप उससे ही खुद को अलग कर लें, तो आपने खुद को ऑटोनोमस बना लिया ना। अब यहाँ देखिए दो मित्र हैं दोनों, अब क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ा करिए, दो मित्र हैं, दोनों में से एक अध्ययनशील है और दूसरा मंचीय कलाकार भी है। ये यहाँ पे इस क्वेश्चन में एक एक वर्ड का मतलब समझना होता है। दो मित्र हैं, दोनों में से एक अध्ययनशील है, एक स्टूडेंट है, स्टूडियस है, और दूसरा मंचीय कलाकार भी है। इसका मतलब भी जब जुड़ गया तो उसका मतलब वो अध्ययनशील भी है। दो मित्र हैं, एक क्या करता है, पढ़ाई करता है, और दूसरा पढ़ाई के साथ कलाकार भी है। ध्यान से सुनिएगा, एक क्या है, अध्ययनशील है, और दूसरा कलाकार तो है ही, मतलब पढ़ाई तो करता ही है, साथ में कलाकार भी है। दूसरे दिन ही उनकी परीक्षा है, इसी रात को सुप्रसिद्ध नाटक हेल-, हैमलेट का मंचन हो रहा है। दोनों क्या निर्णय करेंगे? भाई देखिए दोनों पढ़ाकू हैं, हाँ कि ना भाई, ये भी शब्द का यही मतलब है कि दोनों पढ़ाकू भी हैं और दोनों में से एक कलाकार भी है। तो इसका सही ऑप्शन होगा दोनों ड्रामा को अवॉइड करेंगे और एग्जाम पे ध्यान देंगे क्योंकि एग्जाम ज़्यादा ज़रूरी है। Next, what is the factor that interfere with effective problem solving. ये मैं तीन बार आ चुका है इसके पिछले पेपरों में, आप खुद समझना होगा कि what is the factor that interfere with the effective problem solving, प्रभावी समस्या के समाधान में कौन बाधक है, फंक्शनल फिक्स्डनेस, अभी पिछले वाले पेपर में ही बताया था। Thank you so much. इस तरीके से अपना ये खत्म हो जाता है। ये है 2000 कब का, 15 का पेपर, ठीक। कभी कम कभी ज़्यादा होता रहता था, बट अब 25 क्वेश्चन आते हैं किसके, संप्रेषण के। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। इसके बाद बचेगा 14, 13, 12, तीन और बचेंगे। Thank you so much.